नमस्कार दोस्तों, BIGBASS AUDIO चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं एक प्रीमियम क्वालिटी के अंदर फोर चैनल एम्पलीफायर, जो कि ब्रांड रहने वाला है JL AUDIO और जिसका मॉडल नंबर है J D four double zero by four. चार सौ watt four channel class D amplifier है और नेक्स्ट डी स्विचिंग टेक्नोलॉजी के साथ है और डिफरेंस, सॉरी, डिफरेंटली इनके अंदर बैलेंस रहता है। ये मतलब एक नई टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में शायद ही कोई बताता है इस एम्पलीफायर के बारे में। और नेक्स्ट डी स्विचिंग टेक्नोलॉजी जो है वो, वो एक सॉफ्ट स्टार्ट जो टेक्नोलॉजी है एक तरीके से, और ये प्रोफेशनली एक अच्छे एम्पलीफायर की निशानी रहती है कि जब वो स्टार्ट होता है पहले प्रोटेक्ट मोड में रहता है, फिर जब सारा सर्किट ट्रेस करने के बाद वो जो प्रोटेक्शन मोड है वो ऑफ हो जाता है ताकि वो प्रॉपर चेकिंग हो जाती है कि आपका एम्पलीफायर सही है या नहीं है, तभी वो, अ, जो लाइट है वो, अ, ऑफ होती है। और इसकी आज करेंगे अनबॉक्सिंग और इसके बारे में आपको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या-क्या बेनिफिट है और हमें साउंड क्वालिटी कैसे अच्छी मिल सकती है। और सबसे पहले आप देख सकते हैं इसका बॉक्स फ्रंट से, और यहाँ पर आपको JL AUDIO की ब्रांडिंग, यहाँ लोगो, मॉडल नंबर, ये एम्पलीफायर की पिक मिल जाएगी और साथ में एक्सटेंडेड वारंटी वन ईयर की साथ में इसके मिलेगी। वो कैसे मिलेगी वो भी आपको बताऊंगा। और फोर चैनल एम्पलीफायर रहने वाला है चार सौ वाट के अंदर, four channel amplifier class D amplifier है। और इसका जो प्राइस है मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। प्राइस इसका है three to double nine zero, बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे, यानी कि तैंतीस हज़ार थर्टी थ्री थाउजेंड के नज़दीक है। बट BIGBASS AUDIO के पास आपको बहुत ही अच्छे प्राइस पर ये एम्पलीफायर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा या आपको मिल जाएगा। और इसकी बैक साइड पे हम देखते हैं तो दोस्तों ये इसकी बैक साइड है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ओवरव्यू दिया गया है, high speed next D switching amplifier technology है इसके अंदर, थ्री टर्न ऑन मोड है वो आगे मैं आपको बताऊंगा, ड्यूल मोड क्रॉसओवर फिल्टर है, ठीक है, बैलेंस्ड इनपुट है इसके अंदर, line level pre amp out भी है इसके अंदर, और इजी स्टेप फीचर जो हैं वो भी मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा भी क्या क्या इसके अंदर है। और यहाँ पर आप इसकी स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। फोर ओम के ऊपर हमें 75 वॉट की RMS दे देता है और टू ओम के ऊपर 100 वॉट RMS हमें ये दे देता है। और ब्रिज मोड के अंदर अगर बात करें तो फोर ओम के ऊपर ये 200 वाट की आउटपुट हमें दे देगा। और सबसे बड़ी बात, ये जो एम्पलीफायर है आपको डिस्टॉर्शन लेस ऑडियो आपके स्पीकर तक पहुंचाता है और एक अच्छी साउंड क्वालिटी का आपको एहसास दिलाता है ये एम्पलीफायर, क्योंकि ये एक प्रीमियम क्वालिटी के अंदर क्लास डी एम्पलीफायर है JL AUDIO की तरफ से। आइए हम इसको ओपन करते हैं और सबसे पहले आपको यूज़र मैनुअल मिल जाएगा और इसके अंदर वारंटी इंफॉर्मेशन आ जाएगी, यानी कि हम ये बोल सकते हैं वारंटी कैसे मिलेगी, क्या है, इसके बारे में आपको यहाँ बताया गया। और साथ में हमें एलन कीज़, कुछ वॉशल्स, रबड़ वॉशल्स और साथ में स्क्रू और स्क्रू की वॉशल्स ये मिलती हैं ताकि आप इसको अच्छे से माउंट कर दें। और रबड़ वाशल या प्लास्टिक की वाशल्स जो ये रहती हैं, इससे आपकी माउंटिंग जो बहुत अच्छे तरीके से गाड़ी के अंदर हो जाती है। और साथ में मिलेगा ये वारंटी कार्ड, ठीक है जी, ये वारंटी कार्ड है और ये यूज़र मैनुअल है इसका। और ये रहा वो एम्पलीफायर, ऐसी पैकिंग के साथ है। मैं इसको बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये बहुत ही कॉम्पैक्ट एम्पलीफायर है क्लास डी के अंदर। इसका सर्किट भी बहुत ही एडवांस है। और सबसे पहले हम फ्रंट लुक की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको JL AUDIO की ब्रांडिंग मिल जाएगी, मॉडल नंबर मिल जाएगा और साथ में पावर ऑन की यहाँ पर एलईडी लाइट का एक साइबोल बोल सकते हैं, एक सिग्नल मिल जाएगा। यहाँ पर लाइट चलेगी, वो मैं आपको दिखाऊंगा ऑन करके। और साथ में यहाँ पर एक प्रोटेक्शन की लाइट हमें मिल जाती है, ठीक है। और सारा ये मेटल बॉडी के अंदर बहुत हैवी मेटल बॉडी के साथ बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ हमें JL AUDIO प्रोवाइड करवाता है। और यहाँ पर हम देख लेते हैं इसका input section. Power input section के अंदर आपको 12 वोल्ट, ग्राउंड और रिमोट वायर यहाँ लग जाएगी। यहाँ पर आपको चैनल 1 और 2 के आउटपुट टर्मिनल मिल जाएंगे और चैनल 1 2 को ब्रिज करने के बाद यहाँ पर आप इसकी वायर लगा सकते हैं। 3 और 4 के टर्मिनल भी साथ ही में आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अब हम दूसरी ओर देखते हैं कि हमें इनपुट सेक्शन के अंदर, ये तो पावर इनपुट था, अब सिग्नल इनपुट सेक्शन के अंदर हमें क्या कुछ मिल रहा है। सबसे पहले हम यहाँ पर इनपुट देंगे चैनल 1 और चैनल 1 2 3 4, और यहाँ से आपको प्री आउट यहाँ से मिल जाएगी। अगर आपने कोई और एम्पलीफायर इसके अंदर पैच करना है इसके साथ तो आप यहाँ से ले सकते हैं, बट याद रहे चैनल 1 और 2 की आउटपुट ही यहाँ पर आएगी, ठीक है। और यहाँ पर इनपुट मोड है, आप 2 चैनल सेलेक्ट करते हैं या 4 चैनल सेलेक्ट करते हैं, ये भी इसके अंदर ही आपको मिल जाता है। टर्न ऑन मोड, वो आपको मैंने बताया था कि 3 तरह के इसके अंदर ऑन करने के मोड हैं, ठीक है। टर्न ऑन मोड जो है 3 टाइप्स के हैं, रिमोट वायर, ऑफसेट और सिग्नल, ठीक है। आपको जिसके ऊपर सेलेक्ट करना है आप वैसा इसके अंदर सिलेक्शन कर सकते हैं। इनपुट वोल्टेज आपने कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, मान लीजिए इसके अंदर आपको इनपुट लेवल जो है वो हाई है या लो है वो आपने देखना है। अगर लो इनपुट है मैं तो बोलूँगा कि आप लो इनपुट पर ही इसको चलाएं ताकि आपको एक अच्छी क्वालिटी का मतलब, आउटपुट मिल सके। और उसके नीचे सर आपको मिल जाएगा, ये आ गया आपका फ्लैट, यानी कि फ़िल्टर मोड आ जाएगा। ये आपका फ्लैट आ गया जहाँ पर ऑफ लिखा हुआ है। और उसके बाद आ जाएगा एच पी यानी कि हाई पास फिल्टर, फिर उसके बाद आ जाएगा L P low pass filter. ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा चैनल और वन टू के लिए। और यहाँ पर आपको फ्रिक्वेंसी नॉब देखने को मिल जाएगी, जिससे आप फ्रिक्वेंसी अच्छे तरीके से यहाँ पर सेट कर सकते हैं, यानी कि इसको उसका क्रॉस ओवर भी बोल सकते हैं। और साथ में यहाँ पर आपको मिल जाएगा इनपुट सेंसिटिविटी नॉब। और साथ में ये जो आप वाइट कलर की लाइन देख रहे हैं इस नॉब के साथ यहाँ पर, ये एक क्लिपिंग एलईडी लाइट है इसके अंदर। जब आपका एम्पलीफायर क्लिपिंग मोड में यानी कि ओवर सिग्नल में चला जाएगा तो यहाँ पर आपका क्लिप ऑन हो जाएगा। वो मैं आपको ऑन करके यहाँ पर दिखाता हूँ। और यहाँ पर चैनल थ्री और फोर का फिल्टर मोड आ गया, high full range, H P high pass filter, L P low pass filter, साथ में फिल्टर फ्रिक्वेंसी नॉब आ गया। और इसके साथ आपको गेन यानी कि इनपुट सेंसिटिविटी का जो नॉब है यानी कि गेन का नॉब वो मिल जाएगा। उसी के अंदर आपको क्लिपिंग एलईडी मिल जाएगा। और ये एम्पलीफायर एक फुल रेंज एम्पलीफायर है जो 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक वर्क करता है। और यहाँ पर इस एम्पलीफायर के बारे में आपको मैंने सारे ऑपरेशन समझा दिए हैं। आइए इसके कनेक्शन करके मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ये लाइट्स वगैरह काम करती हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर इसके सारे कनेक्शन कर लिए हैं पावर के। और यहाँ पर आप लाइट देखिए, ये दो लाइट्स आपको ग्लो करती हुई दिखाई देंगी, ठीक है। ये है आपकी पावर की लाइट, ये है आपकी प्रोटेक्शन लाइट। जैसे ही हम इसके अंदर ये लगा रहे हैं, ये तो देखिए ये प्रोटेक्शन लाइट आई है, सर्किट ट्रेस कर रहा है। अब क्या हो गया, ये एम्पलीफायर रेडी है परफॉर्मेंस देने के लिए। अगर इन केस आपके एम्पलीफायर में कहीं प्रॉब्लम आती है तो ये लाइट आपकी ग्लो कर जाएगी, ठीक है, ठीक है। कोई वोल्टेज ड्रॉपिंग है, कोई सर्किट आपका अंदर से फॉल्टी हो गया तो ये आएगी। जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ, ये पहले प्रोटेक्शन में जाएगा, सारा सर्किट ट्रेस करने के बाद सब कुछ ओके है तो ये लाइट बंद हो जाएगी और आपका जो एम्पलीफायर है वो ऑपरेशन मोड में आ जाएगा और अच्छी परफॉर्मेंस देने के लिए रेडी है, ठीक है जी। अब मैं यहाँ पर आपको सिग्नल के बारे में बताता हूँ।
जो कि हमारा आपको यहाँ पर मैंने बताया था कि ये क्लिपिंग मोड में आ जाता है, तो मगर आपका एम्पलीफायर ओवर सिग्नल इसके अंदर जा रहा है तो यहाँ पर एक रेड लाइट आ जाएगी। जैसे मैं एक सॉन्ग प्ले करता हूँ और साथ में मैं इसको यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ाता हूँ। जैसे जैसे देखिए मैं वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ तो एक सिग्नल इसके अंदर जा रहा है और जैसे ही ये ओवर हो जाएगा तो मतलब ये सिग्नल में रेड लाइट आ जाएगी। यहाँ से एक वायर हिल गया है जिसकी वजह से ये लाइट नहीं चल रही है। मैं अभी इसके कनेक्शन करके इसको, हम्म, ये देखिए एम्पलीफायर ऑन हो गया है क्योंकि एम्पलीफायर हिल गया था जिसकी वजह से हमें लाइट ग्लो नहीं कर रही थी। अब देखिए मैं इसका वॉल्यूम बढ़ाऊंगा तो ये लाइट रेड कलर की आ जाती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे ही मैं इसको कम करूँगा तो ये सिग्नल आपका क्लीन हो गया। जैसे ही ये रेड लाइट आ जाती है, मान लीजिए ये रेड लाइट है, इसका मतलब ये है कि आपके जो स्पीकर्स हैं या आपका जो सिग्नल है वो डिस्टॉर्शन में चला गया है, यानी कि आपका ओवर वॉल्यूम हो गया है, जिसकी वजह से डिस्टॉर्शन क्रिएट होता है और साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं मिलती। इसलिए हमें जैसे ही यहाँ पर मान लीजिए ये रेड लाइट आएगी, ये रेड लाइट आ गई, इससे कम से कम आपको ट्वेंटी परसेंट कम इसको रखना है। जैसे ये यहाँ पर आपकी लाइट ग्लो करती है तो आपको इसको हल्का सा कम करके, यानी कि टेन से ट्वेंटी परसेंट कम करके वॉल्यूम को रखना चाहिए, ताकि आपको जो म्यूज़िक का फील है वो एक अच्छा फील आना चाहिए। ठीक है, तो ये इसका ऑपरेशन था। ये यहाँ पर भी आपने समझ लिया, ये पावर एलईडी है और आपको इस एम्पलीफायर के बारे में पता लग गया कि ये क्लास डी एम्पलीफायर है। अगर किसी मेरे भाई को ये एम्पलीफायर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर है और कॉन्टैक्ट नंबर, आप मुझे कॉल और WhatsApp कर सकते हैं।